सही से टाइम नहीं कर पाए दो से बहतर चार बहतरीन शाट गेंद की तो ऐसी की तैसी करके रग दी उठा दिया मैदान के उपर से चारन के लिए दो गर्मा गरम बाउंडरीज लगातार क्या बाउंडरीज की हेट्रिक होगी दोलो बल्ले बाद इस पारी में उच्छी को फूर से बाउलर का पैर क्या लाइन के आगे अपार ने को वक्त पर लगता अब इसे रोपना संभाव चक्का चक्का उदाजी बनी खुशी फील्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के उपर हर एक सिंगल माईने रखता है भाईया आस्मान को चूती गेंग गई डीट स्क्वेर की ओग शांदार तरीके से स्क्वेर कट किया बल्ले बाद ने बहुत बढ़िया टाइमिंग स्क्वेर स्क्राएम का डीबाएम में भाईया में पगे बंगल वाईया लाज exploring खलके हाथों से उनसाइट पर खेला और बिलकुल आराम से पीड़ेट ने बुझार की तरफ देखा और उसकी तरफ गेंट फेकी तिपार रगवज़ेट से घिसकते वापस आए हैं लेकिन क्या पहुँच पाए है अमपायर को मालूम लेकिन बल्लेबास को नहीं नट आउट चीते की तरह भागे और आसानी से दो रन पूरे कर लिए लगता है विकेट बचाने के लिए डाइव बार नहीं पड़ेगा लगता है बाल बाउंडरी तक जाएगी और चली गई चार रन सीधा लंबा खिलाए डाउन दे ग्राउंड चार रन के लिए गें जा रही है क्या ये तीन बाउंडरी जे एक साथ लगा पाएंगे ओवर को समाथ के अच्चो के किसा इस ओवर में बहुत धीली गेंग बाजी हुई एक महंगा ओवर जिसका खाम्याजा इनको भुगतना पड़ सकता है इनको एक अच्छी साजेदारी बनानी पड़ेगी मजबूत टोटल खड़ा करने के लिए आफ स्पिनर आये गेंग बाजी के लिए बेकरार है विकेट लेने के लिए स्पिन का समय आखरमट लिए ऑन साइट पर ट्लिक किया इस बार कुछ और रनों के लिए इस जोड़ी के बीच अच्छा ताल में अब इसे पता है कि एक एक रोका हुआ रन माइने रखता है मस्बूत बाजूँ ने खोब सुरक ठोखेगा बल्ले बास के अच्छी सूजबूज आसानी से एक रन पुरा किया बल्के हाथों से उनसाइड पर खेला और बिल्कुल आराम से डेक्सबुक ड्राइव रॉकेट की तरह गया एक्स्ट्रा कवर की हो कवर और मिड़ाफ के बीच से चीरता हुआ वापस क्रीज की और डाइव लगाई है क्या ये आउट है बल्ले बास अपनी क्रीज से मीलों दूर पीछे इस बल्ले बास की यादगार पारी समाप्थ होती हुई टेल एंडर जा रहे हैं खेलने के लिए लगता कैप्टन का कोई नया प्लान है बल्ले बास का परफेक्ट ड्राइव एक डॉट बॉल के साथ ओवर की समाप्थ हुई गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर एक टप पाउर गेंज बाउंडरी के बाहर ये है इनका सर्वोतम शॉड्ट स्क्वेर काट बड़ी आकश्बो का इस्तमार फील्डर की पार अच्छी थ्रोव सीधा स्टंप्स के उपर दो रन और जोड़ दीजिए और स्ट्राइक भी वाकस ले लीजिए ये शॉट अब किसी भी किताब में नहीं मिलेगा बॉस वापस चलांग लगाई है लेकिन क्या ये समय पर थे बेल जोड़ी हवा में लेकिन अम्पायर की उंगली नहीं बल्ले बास सुरक्षिन अपसाइड पर लगाया एक उम्दा ड्राइव खूब सुरत फॉल्ट्रू टिसाथ वापस अपसाइड बैटिंग टीम के लिए बहुत अच्छा हुगा है अपस्पिनर आये गेंबाजी के लिए बेकरार है विकेट लेने के लिए इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से फील्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के उपर दो रंग पूरे किये और पुल स्कोर की गाड़ी को आगे बढ़ाया जाए जाके मारा है पूचा मारा है और गेंद गई चार रंड के लिए एक एक रन छोड़ो छे रन चे नाता जोड़ो क्या छक्का लगाया है क्याचीट किपर अमपार्ण का आउट और जश्म का माहौल फिल्डिंग उनिट में ऐसा लगता है थर्ड अमपार के लिए जाएंगे लगता है बल्लेबास लाखोच इस निरने से अमपार्ण का लगता है पिचसे उठकी हुई गेंद को जाने दिया बल्लेबास ने ये इंदबास की भावनाओं को थोड़ी ठेस लगी ये ओवर ऐसा लंगर था कि जितना चाहे खालो महंगा ओवर लेकिन बैटिंग टीम के लिए बहुत लाबदायक इनको कुछ अलग करने का प्रयाज नहीं करना चाहिए ये साजेदारी बैटिंग टीम के लिए बहुत मेतलपूर है जैसा कि कुछ खेलों में कहा जाता है कि हमेशा टांगों पर प्रहार करो यही बात क्रिकेट पर भी लागू होती है लेक्स पिननर आ रहेंगे इन बाजी के लिए